हल्दी के डब्बे में चुपके से डाल दें यह एक चीज़। माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से लुटाएँगी धन, रोडपति भी हो जाएँगे करोड़पति। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे हल्दी के बारे में। हल्दी हम सभी के घरों में होती है। खाने की शान, किचन की शान होती है हल्दी। हल्दी के बिना अगर खाना बनाया जाए तो खाना रंगहीन यानी कि बेस्वाद हो जाता है। भारतीय खाने की जान होती है हल्दी। हल्दी के बिना ना तो खाना अच्छा लगता है, ना ही कोई शुभ और मांगलिक कार्य ही पूरे होते हैं। हल्दी एक ऐसी चीज़ है जो नज़र दोष से तो बचाती है, साथ ही साथ शुभ और मंगल का प्रतीक भी होती है। खाने के साथ साथ हल्दी स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होती है। स्वास्थ्य के साथ हल्दी का स्किन प्रोडक्ट में भी बहुत इस्तेमाल किया जाता है। हल्दी के लेप लगाए जाते हैं चेहरे पर। हल्दी को चेहरे से यानी कि मेकअप किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। वर वधु को भी हल्दी शादी से पहले लगाई जाती है, जिससे उनके स्किन संबंधी जो समस्या है वह भी दूर हो जाए, साथ ही उन्हें किसी की नज़र ना लगे। हल्दी भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय होती है और हल्दी के प्रयोग से माता लक्ष्मी जी अति प्रसन्न हो जाती हैं। साथ ही यह माता लक्ष्मी जी को भी अत्यधिक प्रिय है। हल्दी के प्रयोग करने से माता लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आती हैं। अगर यह प्रयोग आप यानी कि हल्दी का प्रयोग करें किसी भी दिन तो विशेष लाभ होता है। माता लक्ष्मी जी को यह हल्दी का उपाय करने से बेहद जल्द प्रसन्न हो जाती हैं और घर में सुख समृद्धि आती है। ज्योतिष शास्त्र में हल्दी का होना सबसे ज़्यादा शुभता पैदा करने वाली वस्तु मानी गई है। वैसे भी हल्दी हर एक, चाहे आप बच्चे का बर्थडे मनाते हो या टीका लगाते हो, विवाह होता हो, हल्दी को शुभ और शगुन के तौर पर देखा जाता है। हल्दी आपके किचन में तो होती है, साथ ही आपके जीवन के हर क्षेत्र में फ़ायदा देती है, चाहे वो आपके खाने पीने की चीज़ें हों, बीमारियां हों, करियर हो, हल्दी का प्रयोग आप करते ही होंगे। इसके उपाय भी करते होने होंगे, टोने टोटके भी करते होंगे। तरक्की के नए रास्ते इससे आपके खुलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन की समस्त समस्याओं का समापन हो जाता है, बिगड़े हुए कार्य बनने लग जाते हैं। आपके किचन में हल्दी तो होगी ही, उसमें आप हल्दी का डब्बा भी रखते हैं, तो हल्दी के डब्बे में ऐसी क्या चीज़ डाल दें कि माता लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएं धन संपत्ति व कुबेर का खजाना। हल्दी के पाउडर का इस्तेमाल आप स्टोर करके रखते हैं डब्बे में, चाहे वो कांच का डिब्बा हो या फिर प्लास्टिक का डिब्बा हो, कोई दिक्कत नहीं, आप उसमें भी रख सकते हैं। तो हल्दी जो होती है वो आपकी कुंडली के बृहस्पति ग्रह से जोड़कर देखी जाती है, मतलब संतान सुख, वैवाहिक सुख और धन ज्ञान विदेश यात्राएं, धन संबंधित समस्याएं, यानी कुंडली में जो देवगुरु बृहस्पति से कारक हैं उन्हें मजबूत करने के लिए हल्दी का प्रयोग किया जाता है। आप पूजा स्थान पर हल्दी जरूर रखा करें और पूजा में शामिल करें तो विशेष लाभ होता है। नियमित रूप से ऐसा करें तो गुरु ग्रह की कमजोर स्थिति मजबूत स्थिति हो जाती है। और अगर पूजा करते समय आप गुरु ग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो हल्दी की गांठ जरूर गुरुवार के दिन धारण करें तो विशेष लाभ होता है। साबुत हल्दी की गांठ, इससे भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा बरसती है। वैवाहिक जीवन में चल रहे तनाव से भी मुक्ति मिलती है। वैवाहिक जीवन में अगर समस्या है, करियर में आपको सरलता से सफलता नहीं मिल पा रही, तो एक चुटकी हल्दी यानी आप पानी में डालकर नहाएं तो विवाह के जल्द योग बनते हैं और वैवाहिक जीवन काफ़ी शुभ रहता है।
हल्दी का बहुत से लोग यानी कि पेड़ भी लगाते हैं, ये एक कंद फल वाले होते हैं। आपके घर में नहीं लगाया तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर लगाना चाहते हो तो लगा सकते हैं। कच्ची हल्दी के बहुत सारे फायदे होते हैं। अगर हल्दी का तिलक आप नियमित रूप से लगाएं तो बाहर अगर हल्दी का तिलक निकाल कर निक, लगा कर निकलें तो मान सम्मान और धन बढ़ता है। हल्दी का तिलक यानी कि जैसे आपने नहाया, थोड़ा सा हल्दी भगवान श्री हरि के चरणों में लगाएं, फिर उसे अपने माथे पर लगाएं, कंठ पर लगाएं, कलाई पर लगाएं, तो आपको चारों दिशाओं में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। आज हम बात करेंगे आपके किचन में हल्दी का डिब्बा है, उसमें क्या डाल दें। देखिए, वास्तु Vastu Shastra के हिसाब से हल्दी का संबंध बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण अपने घर के किचन से होता है। किचन में आप हल्दी का डब्बा तो रखते ही होंगे और ये नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त करती है, उससे बचाती है आपको। घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। बाउंड्री वाल में आप एक काम करें, हल्दी का रेखा खींच दें, इससे घर में नकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश नहीं करेंगी, हर कोई स्वस्थ रहेगा। या फिर आपके पास बाउंड्री वाल नहीं है तो आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक का चिन्ह जरूर बना दें, इससे आपके घर में बुरी या फिर नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाएंगी। अगर विवाह में होने में बहुत परेशानी आ रही है या वैवाहिक जीवन में लग रहा है जैसे सब कुछ खत्म खत्म होने वाला है, तब नियमित रूप से भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें तो आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है। और आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा भी बने, तब रविवार के दिन छोड़कर बाकी के दिन आप सूर्य भगवान को के निमित्त जल अर्पित जरूर करें और तुलसी के पेड़ में ही डाल दें रविवार के दिन बाला। तुलसी हरी भरी रहेगी और भगवान सूर्य की कृपा भी बरसेगी। कई बार क्या होता है कि माता लक्ष्मी जी को आप प्रयास करते हैं मनाने के लिए, लेकिन लगता है जैसे वो आपसे रूठ गई हैं। तब क्या करेंगे? तब ऐसे में एक प्रयोग करेंगे, लगातार कुछ दिनों तक करें। आपके आसपास आम का पत्ता होगा तो एक आम का पत्ता ले आइए। अब एक बर्तन में पानी ले लीजिए, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल के आम के पत्ते से पूरे घर में छिड़काव करें। बाकी बचा हुआ पौधे में डाल दे पानी। अगर आम का पत्ता ना हो तो किसी पुष्प के सहारे भी आप कर सकते हैं। हल्दी के सुगंध से एक तो नकारात्मक ऊर्जाओं को भगा देती है और दूसरा घर में खुशियां लाती है, धन बढ़ता है, यश बढ़ता है। और कई बार क्या होता है कि घर में खुशियां तो आती हैं, लेकिन क्या होता है कि आपके घर में बच्चे पढ़ाई लिखाई में कमज़ोर होते हैं, तो उनके बैग में या पुस्तक में हल्दी की गांठ रख दे साबुत, तो उनकी पढ़ाई में मन लगेगा, या फिर उनके जेब में रख कर भेजे तो उसमें भी शिक्षा में सुधार होगा। हल्दी एक दैवी गुण होते हैं, इसमें दिव्य शक्तियाँ होती हैं। ये एक बिल्कुल भगवान का आशीर्वाद लिए हुए रहती है। आपने देखा होगा कि विवाह के समय वर वधु को हल्दी अर्पित की जाती है तमाम तरह के परेशानियों से, बाधाओं से बचने के लिए। और खासकर पेट की जो समस्या है जिनको, तो वो हल्दी का दान जरूर गुरुवार के दिन करें। इससे बृहस्पति ग्रह मजबूत होते हैं, समस्याएं खत्म हो जाती हैं और जीवन की जो रुकावटें हैं उन रुकावटों से मुक्ति मिलती है। अगर रोजाना रात के समय एक कागज़ के कागज़ में हल्दी रख दें और अपनी पुड़िया बना लें और पुड़ियों को अपने तकिए के नीचे रख दें, और फिर आप सो जाइए। सुबह उठिए और इस तरह से आप इकतालीस दिन तक लगातार करिए और इकतालीसवें दिन इस हल्दी की जो पुड़िया आपने बनाकर यानी तकिए के नीचे रखी है, इसे आप बहते हुए जल में विसर्जित कर दें तो आपका वैवाहिक जीवन अति उत्तम रहता है, वैवाहिक जीवन में सुख प्राप्त होता है। दोस्तों, अगर नज़र दोष बहुत लग जाता है या किसी की बुरी नज़र आपको बार बार परेशान कर रही हो तो आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक ज़रूर बनाइए, इससे घर में निगेटिविटी प्रवेश नहीं करेगी। अब हम बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी का डिब्बा, चूँकि हमने टॉपिक रखा है कि हल्दी के डब्बे में क्या ऐसी चीज़ डाल दें कि माता लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएँ धन संपत्ति व कुबेर का खजाना। तो दोस्तों, हल्दी का डिब्बा कभी भी पहली बात तो खाली मत रखिए, उसे ज़रूर आप आधे से ऊपर ही रखिए। कोशिश करिए कि वो आधे से ऊपर हो, कभी भी खाली मत रखिए हल्दी का डब्बा। हल्दी के डब्बे में आप चुपके से पाँच छः साबुत लाल मिर्च डाल के रख दें। अगर घर में निगेटिविटी है, आपको लगता है घर में बुरी शक्तियाँ फिर किसी की नकारात्मक ऊर्जाएँ प्रवेश कर रही हैं, तंत्र मंत्र की बाधाएँ परेशान कर रही तो पाँच छः साबुत लाल मिर्च डाल दें तो घर से नकारात्मक ऊर्जाएँ समाप्त हो जाएगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। अगर आपको धन प्राप्ति की कामना है, मनोकामना है, व्यापार और नौकरी में वृद्धि चाहिए यानी लाभ चाहिए, तो आपको हल्दी के डब्बे में लौंग और इलायची आपको दो दो लौंग दो इलायची डाल दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। या फिर हल्दी के डब्बे में एक रुपये का सिक्का डाल दें और जब हल्दी निकालें, अगर ये सिक्का वापस आ जाए तो फिर वापस इसमें भर दें। एक रुपये का सिक्का भी हल्दी के डब्बे में रख दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। हल्दी के डब्बे में कुछ रखें या ना रखें, आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप यानी कि इसमें धनिया दस या ग्यारह मात्रा में साबुत धनिया रख दें तो माता लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएँगे धन संपत्ति व कुबेर का खजाना। तो हल्दी के डब्बे में ये चीज़ें ज़रूर डाल दें, खासकर लौंग इलायची डाल दें या फिर एक सुपारी डाल दें, इससे भी माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में धन धान में बरकत होगी। या फिर आप केसर के कुछ पंखुड़ियाँ डाल दें या फिर आप मीठी जैसे कि आप मिश्री के पाँच दाने डाल दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, हल्दी के डब्बे में आपको इनमें से कोई भी चीज़ डाल दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, कमेंट में लिखे जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।